हरे कृष्ण। logical geeta की 28th वीडियो में आपका स्वागत है। श्री गुरुदेव को प्रणाम। आइए श्री राधा गोविंद देव जी की कृपा से आज के प्रश्न पर चर्चा करते हैं। आपकी सेवा में narhari prahlad das. आज का हमारा प्रश्न है कि कौन सा दान निम्न श्रेणी में आता है, तामसी श्रेणी में आता है। हम पिछले दो वीडियोस में सात्विक दान और राजसी दान के बारे में चर्चा कर चुके हैं। आज ये चर्चा इस वीडियो में कंप्लीट होगी कि कौन सा दान निम्न श्रेणी में आता है। भगवत गीता अध्याय 17 श्लोक 22। आदेश काले यत दानम अपात्रेभ्य च दीयते असत्कृतम अवज्ञात्वं तत्तामसम उदायतम। भगवान कह रहे हैं जो दान किसी अपवित्र स्थान में, अनुचित समय में, किसी अयोग्य व्यक्ति को या बिना समुचित ध्यान तथा आदर से दिया जाता है तो वो तामसी कहलाता है। दोबारा रिपीट करते हैं, अपवित्र स्थान, अनुचित समय, अयोग्य व्यक्ति, बिना समुचित ध्यान तथा आदर, इस तरह से अगर आप किसी को दान दे रहे हैं तो वो तामसी कहलाता है। मैंने कल एक बात रिपीट की थी, आज उस बात को फिर से बोलता हूं कि जो दान देना है वो कभी भी बैड नहीं हो सकता है। सो, दान देने की तीन कैटेगरीज हैं, गुड, बेटर एंड बेस्ट। जो सबसे पहले डिस्कस किया सात्विक, वो बेस्ट है। जो राजसी है, मध्यम कैटेगरी है, वो बेटर है। और जो आज पढ़ा रहा हूं वो गुड है, बैड नहीं है। दान कैसा भी हो, किसी भी सिचुएशन में हो, बैड नहीं हो सकता है। अपवित्र स्थान, अब इसके बारे में जो एक्सप्लेनेशन मुझे मिला भगवत गीता की कमेंट्री में, वहां लिखा गया है कि वह शहर जहां गाय मारी जाती है, यानी वो स्थान, वो जगह जहां गाय मारी जाती है, उसको अपवित्र स्थान बोला गया है शास्त्रों में। अब आज की तारीख में तो शायद ही कोई ऐसा शहर होगा जहां ऐसा ना होता। तो अब इस पॉइंट पर क्या मैं इस पर टिप्पणी करूं। अनुचित समय की बात है, सूर्यास्त के बाद, गोधूली वेला, ट्विलाइट इसको बोलते हैं, यानी कि जब सूर्य छिप जाता है और पूरी रात नहीं होती तो उसके बीच का जो 48 मिनट का समय है उसको अनुचित समय जो है एक्सप्लेन किया गया है दान देने के लिए, और ऐसा कहा गया है कि उस समय हम खाएं भी ना, बेहतर होगा। अयोग्य व्यक्ति जो मांसाहारी हैं, अब नेचुरली जो नॉनवेज खा रहे हैं वो जब नॉनवेज खा रहे हैं इसका मतलब पैसा तो है ही ना नॉनवेज, मैंने तो खैर मुझे आइडिया नहीं, बट मेरे ख्याल से वो एक महंगी वस्तु है, मतलब एक रोटी के खाने से शायद ये महंगा होता है, तो उसको आप दान क्यों दे रहे हैं? अयो, अयोग्य व्यक्ति है, मांसाहारी है।
इसी तरह से बिना समुचित ध्यान, कई बार होता है दान देते वक्त हमारा पूरा ध्यान नहीं है उस तरफ, मतलब एक तरह से कैजुअली दे रहे हैं, ले भैया, है ना, बिना अभिवादन, कुशल प्रश्न, प्रिय भाषण, आसन, कहने का मतलब है रिस्पेक्टफुली दान ना देना। कोई आया मांगने, अपने फटाक से ग्यारह रुपये की पर्ची काटी, सोच के चल जाए यहाँ से, तो वो चीज़ नहीं, समुचित आदर होना चाहिए। तो इसमें इसीलिए लिखा बिना समुचित आदर या उलाना। कई बार होता है ना, यार तुम तो बार बार ही आ जाते हो, तुम्हारा तो रोज का ही काम रह गया, है ना, या फिर ना आने की हिदायत। कई बार तो हम इस स्टेज तक चले जाते हैं। वो बात अलग है कि प्रैक्टिकली मैं भी समझता हूँ कुछ लोग बार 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 तंग करते हैं, लेकिन तब भी हमें बहुत प्यार से उनसे बिहेव करना है। वो अपना काम कर रहे हैं, हमें अपना काम करना है, हमने अपनी पेशेंस लूज नहीं करनी है। हम उनसे बहुत प्यार से हाथ जोड़कर क्षमा मांग लें कि देखो मैं इतना दान नहीं दे सकता बार बार, लेकिन बहुत प्यार से आप बात करें और अपनी तरफ से व्यवहार में बिल्कुल खिन्नता ना हो, अप्रसन्नता जाहिर ना हो, ये लगे कि असमर्थता है, है ना। जब दानी ये सोचे कि वह भगवान या भक्त पर कृपा कर रहा है, सोचिए ऐसी भी स्टेज आ जाती है कई बार। जो लोग ज़्यादा रिच होते हैं, अगर उनके पास मंदिरों से या कहीं से कोई व्यक्ति चला जाए, या देते वक्त उनके मन में खुद ही ये भावना होती है कि मैं इस मंदिर पर एहसान कर रहा हूँ या मैं इस मंदिर पर कृपा कर रहा हूँ, तो इसका मतलब एक तरह से आप उस मंदिर पर या उस सामाजिक संस्था पर या भगवान पर कृपा कर रहे हैं, जबकि भगवान की कृपा से ही आपको ये शरीर मिला, भगवान की कृपा से ही आपका बिजनेस या नौकरी चल रही है और उन्हीं की कृपा से सब आ रहा है। और लेकिन हम समटाइम्स दान देते वक्त अपने आप को इतना गौरवान्वित महसूस करने लगते हैं, तो जैसा मैंने कहा ये बैड तब भी नहीं होगा वो दान, लेकिन हाँ फिर वो निम्न श्रेणी का दान कहलाएगा। ऐसे लोगों को दान करना जो उसका इस्तेमाल स्मोकिंग या ड्रिंकिंग में करेंगे। अब आप चौराहे पर जो है जो दान दे देते हैं वो इसी कैटेगरी में आएगा, तामसी दान, क्योंकि काफ़ी चांस है कि वो उस पैसे का इस्तेमाल नशे में करेंगे, बहुत हाई प्रोबेबिलिटी होती है उसकी। अब आपका अगर प्रश्न मेरे प्रति हो कि सर दें या ना दें, तो अब आप खुद ही इस बारे में सोचिए। मैंने आपको भगवत गीता के आधार पर बताया कि ये तामसी दान की कैटेगरी में आता है। तामस मनुष्य को अपने मन की बात जचती है, जैसे दान देने के लिए देश काल की क्या जरूरत है, है ना। वे सोचते हैं कि अपना पेट भरने के लिए ब्राह्मण ने ऐसी बातें लिख ली हैं। कुछ लोगों को ये भी लगता है यस कि शास्त्रों में जो चीज़ लिखी गई है वो बता तो कोई पंडित जी या कोई व्यक्ति रहा है, तो वो उसके बारे में भी सोचने लगते हैं कि शायद ये जानबूझ के वही पॉइंट ढूंढ के लाया, लिखा तो बहुत कुछ होता है लेकिन ये ताकि ब्राह्मण को ही दान दें और मंदिरों में ही दान हो, सामाजिक संस्थाओं में ही दान हो, इसलिए वो जानबूझ के ऐसी बातें बताते हैं, है ना। तामस मनुष्य अधोगति को प्राप्त होता है। जो भी व्यक्ति तामसी प्रवृत्ति के होते हैं उन सब का डाउनफॉल होता है, वो निम्न श्रेणी में जाते हैं, या तो निम्न योनि में या निम्न लोकों में। पर दान पर यह विषय लागू नहीं होता। तामस दान भी लाभ देता है, जैसे मैंने आपको हमेशा ही बताया।
अन्न, जल, वस्त्र और औषध, इन चारों के विषय में पात्र, कुपात्र आदि का विशेष विचार नहीं करना चाहिए। यानी कि जब आप दान कर रहे हैं तो उस समय अगर आप अन्न का दान कर रहे हैं, स्पेशली अन्न का, जल का, वस्त्र का, हमने पहली वीडियो में पढ़ा था जब जिस चीज़ की जरूरत हो तब वो दान देना, यानी सर्दियों में स्वेटर, गर्म कपड़े, कंबल आदि का दान देना, है ना। और औषध, ये दवाई का दान जो है अगर आप कर सकते हैं गरीबों को, अगर आप कर सकते हैं तो बहुत बड़ा दान है। तो इन चारों के विषय में पात्र कुपात्र आदि का विशेष विचार नहीं करना चाहिए, है ना। इनमें से केवल दूसरों की आवश्यकता ही देखनी चाहिए। अगर देश काल पात्र मिल जाए तो उत्तम बात है ना। तो इन चारों के बारे में तो हमने कुछ सोचना ही नहीं है जब हम इनको दान कर रहे हैं, करेक्ट। तो जब दान के विषय में बात चली रही है तो मैंने पिछली वीडियो में भी डिस्कस किया था कि मेरी ओपिनियन में विद्या का दान एक महानतम दान है। तो आप अपने इलाके में कुछ बच्चों को या कुछ ऐसे लोगों को जिनके पास ज्ञान नहीं है, शिक्षा नहीं है, कृपया पढ़ाना शुरू करें और निःशुल्क शिक्षा अभियान से जुड़ें। हरे कृष्णा।